अगर आपके बच्चे भी लॉकी वगरा नहीं खाते तो बस इस तरह से आप उनको बना कर दीजिए जट पट से सारा फिनिस करके आएंगे और लंच बॉक्स तो बिल्कुल खतम हो जाएगा तो इसके लिए मैंने आपर एक लॉक के लिए हैं इसके हम हाप इस्तमाल करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले बैटर बनाएंगे तो यहाँ पर मैंने लिया है एक बाउल भर कर बेसन कोई भी नॉर्मल बेसन ले सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी एड़ करेंगे और इसका एक बैटर बनाएंगे जैसे हम पकॉड़ों के लिए बनाते हैं बिल्कुर सेम प्रोसेस से बनाना है हमको लेकिन हम पह बहुत अच्छे से गोल गया है इसमें बिल्कुल भी लम्स या गुठलिया नहीं है और पहले से बहुत जदा पतला ना कर दें अब इसमें हम कुछ चीज़े एड़ करने वाले हैं तो पहले बेसन को अच्छे से फेट ले और इसके बाद चीज़े डालने से क्या होता है य आप में इसमें डाल देंगे हम नमक स्वादनुसार आप इसमें अपने मन पसंद कोई भी मसाले मेर्च एड़ कर सकते हैं लेकिन यह बच्चों के लिए बना रहे हूं तो बहुत जदा मेर्च मसाले एड़ नहीं करूंगी तो बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं अगर अभी थोड़ी सी थिक लग रही हो तो पानी डाल कर इसको आप एड़ेस्ट कर सकते हैं बैटर को बहुत जदा पतला भी नहीं करना है हमको तो बैटर को अप फूलने देते हैं थोड़ी देर के लिए तब तक में हमने आपर यह लौकी को आधा करके इसको छील दिया तो आप इस तरह से चाकू से आप कर लें हाथों से बहुत तीज लिए इस तरह से राउंड राउंड सेप में हमारे लौकी के यह राउंड तयार हो जाएंगे अगर आपके घर में पकोड़े लबर हैं तो आप एक बर उनको इस तरह से लौकी के भी पकोड़े जरूर बना कर दीजिएगा इतने यमी लगते हैं न कि आप से हर बार बन वाएंगे और अगर आपको लौकी ना पसंद हो तो आप अपने बच्चों को आलू को भी इसी तरह से करके दे सकते हैं ये तरीका है बनाने के लिए तो लौकी को मैंने इस तरह से राउंड में कर लिया है बैटर के उपर है आप डालना चाहें तो डालें नहीं डालना चाहें तो आप इसे इसके भी कर सकते हैं जो चिली फ्लैक्स होती है वो बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है जो हम मार्केट से लाते हैं अगर आपने घर में कूट कर तयार करी है तो फिर बहुत कम डालिएगा क्योंक के इस्तमाल कर सकते हैं तो इस तरह से हमें इसे लौकी को डिप करना है और गर्म गरम तेल में डाल देना है अगर आप किया थोड़ा बहुत सोड़ा वगरा डलता हो तो आप डाल सकते हैं वन्हां अगर बेसन अच्छे से फेटा होता है तो फिर उसकी जरूरत नहीं होती आप देख सकते हैं पकोड़े बहुत अच्छे से हमारी डल रहे हैं और कोटिंग बहुत ही बढ़िया से है बिल्कुल भी यह नहीं हो रहा है कि पकोड़े अलग भग रहे हैं लौकी अलग भग रही है ऐसा नहीं हो रहा है और अगर आप इसमें ऑईल नहीं पसंद करते आपको फ्राइ करके ही मिलेगा देखे बच्चे जो होते हैं वो बढ़ते हुए होते हैं तो आप उनको तेल घी बटर यह सारी चीज़ अगर आप उनको देते हैं तो उससे उनको बिल्कुल भी नुकसान नहीं होता है क्योंकि वो खेल खेल के सारी चीज़ पचा देते हैं लेकिन अगर आप बहुत ही जदा हैल्दी हैं और आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है और आप इसे तवे में भी बना सकते हैं जैसे बंगाली वाले भाजा बनते हैं बिल्कुल इसी तरीके से तो ये देखें बहुत ही क्रिस्पी करा रहे हमारे लौकी के पकोड़े जो है वो तयार हो चुके हैं बहुत ही क्रंची बहुत ही यमी तो इसी तरह से मैंने काफी सारे बना लिये हैं आप बहुत सारे बना कर तयार कर सकते हैं टोमैटो सॉस में टोमाटर की चटनी में आप इसको खा कर देखें बहुत यमी रखते हैं और ये देखें उपर से जो इसकी इसके ने बहुत यी कृस्पी है न हक्रिसपी है, न हमने सूजी डाली और न हुआ कोई और चीज्झी स्रिट बेशन से हमने बना कर त्यार गिया है तो ये देखिए, बनकर त्यार है हमारा आज का लंच बॉक्स आप इसे चाहिए हस्बेंड के लेंच बॉक्स में रखें या बच्चों के या खुद के लिए बनाई या फिर साम की छोटी मोटी भूग के लिए सभी के लिए बहुती ज़दा परफेक्ट है तो आप भी इसको जरूर ट्राइ कीजेगा आई होब कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी इसी तरह की और भी लंच बॉक्स रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले बेल आइक इन भी दबा ले मैं मिलती हूँ नेक्स वीडियो में थेंक्यू थेंक्स पुर वाचिंग चलिए करते हैं बच्चों को खुस और बनाते हैं कुछ ऐसा कि उन्हें पसंद भी आए और पेड़ भी भर जाए तो इसके लिए आपको लेना है यहाँ पर एक बावल इसमें लेंगे मैं यह दो चीज के क्यूब ले लिए हैं इसे हम इसमें ग्रेट कर देंगे तो जैसे मैं यहाँ पर चीज का इस्तमाल कर रहे हूँ अगर आपके पास चीज ना हो और आप चीज नहीं डालना चाहते हैं तो आप सेम प्रोसेस से आलू का इस्तमाल भी कर सकते हैं लेकिन चीज से यह रेसेपी थोड़ी ज्यादा टेस्टी लगती है इसलिए मैंने यहाँ पर चीज का इस्तमाल किया और चीज बच्चों के लिए बहुत ही फायदे मन्द होती है तो आप यह निश्चिंत रहें कि हम चीज का क्यों बनाए अब हम इसमें डाल देंगे यह थोड़ी चॉपकी हुई ग्रीन चीली साथ में धेर सारा चॉपकी आव हम धनिया डालेंगे आप चाहें तो इसमें चॉपकी आव गार्लिक भी डाल सकते हैं थोड़ा सा मिसमें डालेंगे औरिगयनों मेक्सप्स अगर आप बिल्कुल इंडियन तरीके से बना रहे हैं तब आप इसमें जो मसाले होते हैं न इंडियन वाले वो डाल सकते हैं या फिर आप एक पैकेट मैगी का जो मसाला आता से ऐसे वो डाल दें फिर आपको कुछ भी डालने की जुड़त नहीं पड़ेगी अब इस सारी चीज़ों अच्छे से मिक्स कर दिया हमने अब यहाँ पर मैंने यह बंस लिये हैं तो अगर आपके बस बर्गर हो आप उसका इस्तमाल भी कर सकते हैं पाओ हो उसका इस्तमाल भी कर सकते हैं और अगर आपको इस तरह से बंस मिल जाते हैं तो आप यह भी ले लीजे और इसको हमें इस तरह से कट कर लेना है और इसके अंदर हमको इसको फिल करना है तो सभी तरब से अच्छे से कट हो गया है अब इसमें हम यह स्टफिंग को लगा देते हैं तो इस तरह से ये चीज वाली स्टफिंग भी लगा सकते हैं पनीर की स्टफिंग लगा सकते हैं या फिर आलू की स्टफिंग भी लगा सकते हैं दोनों बंस को हम इस तरह से अच्छे से फिल कर देंगे बच्चे इस तरह की रेसिपी बहुत पसंद भी करते हैं और उनका इसम समारे भर गए हैं यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा मेल्टेट बटर आप गी का इस्तमाल कर सकते हैं तो आप अपने हिसाब से वेरियेशन कर सकते हैं अब इसको हम इसमें रख देंगे और इसको एक से दो मिलेट लगता है जब तक की चीज मेल्ट ना हो जाए अल्टी प खाती हुई है तो आप इस तरह से हेल्दी वेपे बच्चों को घर पर बना कर दे सकते हैं और बहुत ही कम कॉस्ट में तो ढग देंगे इसको हम 5 मिनिट के लिए 5 मिनिट के लिए बिलकुल लो फ्लेम पर हमने इसे ढग दिया था जिससे कि नीचे से अच्छा क्रंची हो ग उपर से थोड़ा साम चिली फ्लेक्स और लगा देते हैं तो यह जो मार्केट वाली चिली फ्लेक्स होती है बिलकुल भी तीक ही नहीं होती है और आपने घर में होममेट चिली को रोस्ट करके उसे क्रस किया है तो वह बहुत तीक ही हो जाती है और इस तरह से यह देखिए तैयार हो गए है तो आप चाहें तो लंच बॉक्स में इन्हें ऐसे ही रख सकते हैं या फिर थोड़ा बहुत सौस रख सकते हैं तो बस बच्चों के लंच बॉक्स के लिए रेडी है हमारा यह तैयार हो गया है लंच बॉक्स अगर आप इन्हें साइड लंच बॉक्स में तो आप इस तरह की राउन सकते हैं और Anton sum कूझ Berkeley पराइए आप एसकें बूक्त को दें तो एक पहुत ही यम्य लगता है तो आप शौराइ कीजेग रेसेपी पसंद आही हूँ, तो लाइक के सबस्क्राइभ करना ना भूल मैं मिलत तो नेक्स्ट वीडियो में थैंक ही थेंक्स फर वाचिंग अगर आपको चीज नहीं डालना है तो आप फिर आलू का इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप पनीर का चाहे तो पनीर का इस्तमाल भी कर सकते हैं लेकिन चीज से रेसेपी ज्यादा अच्छी बनती है अब इसमें डाल देंगे दो चौप की हुई हरी मिर्च धेर सारा धनिया तो आप मिर्च अपने हिसाब से अड़ कर सकते हैं आप इसमें चौप की हुई लेस्वन का इस्तमाल भी कर सकते हैं मैं नहीं कर रहे हूं हम इसमें डाल देंगे जो पीजा मिक्स हबस आते हैं और यह कहना वगर अब वो हमने डाल दिया है सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे चिली फ्लेक्स हम इसमें नहीं करेंगे हम थोड़ा इसमें चिली फ्लेक्स अवाइट करेंगे क्योंकि हमने पहले ही चौप करके मिर्च अड़ कर ली है अब यहां पर मैंने लिए हैं यहां पर यह ब्रेड तो जब आपको कुछ समझ में ना रहा हो और बच्चों कुछ अच्छा टिफिन रखना हो ना तो आप इसे रख सकते हैं तो आप चाहिए तो इसे पूरी ब्रेड में रख सकते हैं मैं यहां पर थोड़ा सा बच्चों को और जदा अच्छा दिखने के लिए इन्हें हमने राउंड सेप में कट कर लिया जो कॉर्णर है इसके आप ब्रेड क्रम बना सकते हैं जब टिक की वगरा आप फ्राय करते हैं तो इससे बहुत ही कुरकुरी बनती है तो दोनों को हम इसे इसी तरह से स्लाइस को कट कर लेंगे एक की उपर हम इसको स्टफ करने वाले हैं तो इसलिए हमको यहां पर डबल ब्रेड का इस्तमाल करना इससे बहुत ही बढ़ी आसा स्वाद आता है आप स्वास वगएर भी लगाना चाहते तो लगा सकते हैं बटर की जगा पर आप गी का इस्तमाल भी कर सकते हैं अब इसमें हम लगा देंगे हमारी स्टफिंग तो यह बहुत ही चीजी लगती है ठंडा होने के बाद भी यह न हाथ में हलका हलका लगाना है साइट के कॉर्णर अगर आपके हाथ में अठके तो अलग कर दें और अच्छे से चिपका देना है तो बहुत जिदा पानी नहीं लगाना है बस हाथों में हलका हलका पानी लगाना है आपको और यह बहुत अच्छे से इस टिप हो जाते हैं तरह से हम एक और बना लेंगे या फिर आपको जितने बनाने हों से आप तयार कर लें यहाँ पर आप एक नॉनिस्टिक पैन ले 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 कोई भी ले सकते हैं इसमें डाल दिंगे थोड़ा सा बटर आप यहाँ फिर से घीका इस्तमाल भी कर सकते हैं और इसको हमें दोनों तरप से गोल्डन क्रिस्प होने तक सेख लेना है तो इस तरह की रेसिपीस बच्चों को थोड़ा देखने में अट्रेक्टिव लगती हैं चीज भरा हुआ है तो खाने में भी टेस्टी लगती है और बिल्कुल भी लंच बॉक्स बच्चे बापस नहीं लेकर आने हैं छोटी मोटी भूख के लिए या मम्यों को कुछ समझ में ना आ रहा हो और बच्चों को वही चीज आप ठोड़ा घुमा फिरा कर देते हैं तो उन्हें पसंद भी आती हैं और वो खाते भी हैं तो यह देखें बढ़ियां से कोल्डन कलर आ गया है थोड़ा सा बटर हम और लगा देंगे बटर और ब्रेट का कॉंबिनेशन इतना यमी लगता है न कि बच्चे तो इसे ऐसे ही खा लेते हैं और अगर उनकी फेवरिट चीज मिल जाए अगर आपके बच्चे बहुत ज़दा बाहर का पीजा बर्गर यह सब खाते हैं तो आप इस तरह की चीज़ से और भी ज़्यादा बना सकते हैं तो यह देखिए मैंने इन्हें सॉस के साथ सर्व किया है आप क्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर म्योनीस के साथ यह देखिए बढ़ियां सा यमी सा हमारा ब्लेट से बना हुआ चीजी चीजी नास्त तयार है आप इस तर घर पर जरूर ट्राइ किजेगा बच्चों को डेफिनेटल यह बहुत पसंद आने वाला है मैं मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना चली बनाते हैं आज बच्चों के लिए बहुत हेल्दी और टेस्टी सा लंच बॉक्स यदि आपके बच्चे भी लॉकी नहीं खाते हैं तो इस तरह का लंच बॉक्स जरूर बनाए तो इस तरह से मैंने लॉकी को छील लिया है आधा कट कर लिया है मोटे वाले ग्रेटर से हम इसको grate कर लेंगे तो मोटे वाले grater से क्या होगा ना कि यह बहुत अच्छा बनता है अगर पतला कर देंगे तो बहुत ज़दा fine paste बन जाएगा तो हम इसको paste नहीं बनाना है और सारे हम लौकी को इस तरह से हम cut कर लेंगे grate कर लेते हैं आप चाहें तो chopper से chop भी कर सकते हैं इस तरह से देखें बढ़ियां से हम इसके लच्छे बना लेने हैं सारे लौकी को हम इसी तरह से प्रोसेस से कर लेंगे तो हमने लौकी का बहुत ही बढ़ियां से इस तरह से grate कर लिया है अब इसमें डाल देंगे दो chop की होई हरी मिर्च साथ में डाल देंगे धेर सारा हरा धनिया अब हम इसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर थोड़ा तीखा के लिए नमक डाल देंगे स्वादा नुसार हल्दी पॉड़र डाल देंगे एक चताई चोटी चमबच धनिया पॉड़र डाल देंगे एक चमबच की लगभग और बेशन डाल देंगे इसमें एक बावल भर कर इसका टेस्ट और इनहेंस करने के लिए अजवाईन भी डाल देंगे यहाँ पर आदी छोटी चमबच के लगभग अब आप कहेंगे कि यह बच्चों के लिए तो तीखा बहुत ज्यादा हो जाएगा तो आप अपने बच्चों के हिसाब से तीखा डाल सकते हैं मैं अपने हिसाब से डाल रही हूँ सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है पानी का इस्तमाल हम नहीं करेंगे लॉकी के मॉस्टर में ही यह बहुत अच्छे से बाइन अप हो जाएगा तो यह देखे बढ़िया सा यह डो जैसे बंद गया है हमें इसमें कोई सोडव अगरा एड नहीं करना है ऐसे ही बनाएंगे हम इसको तो हमें इसका एक लोब टाइप का बनाना है क्योंकि हम इसको स्टीम करने वाले हैं आप चाहें तो छोटे-छोटे पोर्चन में भी आप इसको स्टीम करने रख सकते हैं यह देखे इस तरीके से तो इसके लिए हमें एक steamer को तयार कर लेना है यह देखे यहाँ पर मैंने एक कड़ाई में पानी गरम करने रख दिया है इसमें तेल लगा कर एक छन्नी जाली रख देंगे और लोब को रख देंगे इसके उपर अच्छे से फैला देंगे और इसको आप घड़ी लगा कर 15 मिट के लिए steam करें मेडियम फ्लेम पर ना इससे ज्यादा ना इससे कम 15 मिट में बहुत अच्छे से यह steam हो जाएगा और आप यह आप देखें यह कितना liquid है ना फिर थोड़ा सा hard हो जाएगा तो इसको अच्छे से set कर ले और फिर आप इसको चाहें तो ढख दें और ढखने से यह जल्दी से कुख हो जाएगा तो अब हम इसको 10 से 15 मिट के लिए छोड़ देते हैं cover करके gas का flame low to medium रखें high flame पर नहीं रखना है हमको अब इसको कोखोरने देते हैं तो 15 मिट हो चुके हैं 15 मिट आप बाद आप देख सकते हैं इस तरह से चाकू से चेक करेंगे ना तो बिल्कुल भी यह चिपक कर नहीं आ रहा है उपर इसका मतलब यह अच्छे से कोखो गया है उपर से भी आप इसको टच करके देखेंगे तो यह बिल्कुल भी देखिए नहीं चिपकेगा हाथों में तो बस इसको थोड़ा ठंडा करेंगे और इससे हम बाहर निकाल लेंगे बाहर निकालके इसको ठंडा करें और इसके बाद ही हम इसको कट करेंगे एकदम गरम गरम में ज्यादा टच नहीं करेंगे अब यह अच्छे से ठंडा हो गया है देखिए इस तरह से हाथों से निकल जाएगा अब हम इसके पीसिस कट कर लेंगे तो आप चाहे तो इसको स्टीम करके ऐसे डिरेक्ट भी खा सकते हैं अगर आपको ज़दा इसको तड़का वागरा नहीं देना है या आपको सिंपल ज़दा तेल वागरा नहीं खाना है तो आप ऐसे भी चटनी के साथ इससे सर्व कर सकते हैं मैं इसे बच्चों के लंच बॉक्स में दे रही हूँ तो इसको हम थोड़ा सा स्वाते कर लेंगे तेल में जैसे तड़का देते हैं बिल्कुल उसी तरह से हम इसमें थोड़ा सा तड़का दे देंगे तो पैन में ले लेंगे तेल दो चमच के लगभग अब इसमें डाल देंगे सर्व के दाने छोटे वाले साथ में इसमें डाल देंगे करी लिप्स तो इससे बहुत अच्छा स्वादा जाता है मिर्च हमने पहले ही ज्यादा डाली तो आप नहीं डालेंगे आप चाहे तो तड़के में भी एकाद मिर्च डाल सकते हैं अब इसमें हम डाल देंगे हमारे ये लोकी के नास्ते और इसको अच्छा सुनहरा होने तक हमें सौते कर लेना है बहुत देर तक कोख नहीं करना है हलका सुनहरा हो जाए बस इतना ही ऐसे में क्या होता है कि अगर ये थोड़ा ठंडा भी हो जाता है न लंच बॉक्स तो भी वो बहुत स्वात देता है बहुत यमी लगता है लोकी और बेशन से बना है तो बहुत हेल्दी भी है तो इस तरह से बच्चों को आप दीजे बहुत हेल्दी टेस्टी और लोकी से बना हुआ है तो अगर उनको लोकी नहीं भी पसंद है तो इस तरह के नास्ते वो खा लेते हैं मेरे बच्चे तो इस तरह की चीज़े बहुत पसंद करते हैं तो एकर मैं उनको ये वाला लंच बॉक्स देती हूँ न तो बिल्कुल फेनिस वो कराता है रोटी पराठे और पूरी से बच्चे बोर हो जाते हैं तो थोड़ा सा अलग-अलग करके उनको दो न तो व देखे बढ़िया सामने इसको तयार कर लिया है कितना बढ़िया इस पे कलर आ गया है अब उपर से हमने चौप किया हुआ धनिया डाल दिया है तो कई लोग इसमें तिल भी एड कर सकते हैं अगर आपको बहुत पसंद हो तड़के में मैंने नहीं किया है ये देखे ये अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इतनी महनत के लिए एक लाइक तो बनता है मैं मिलती हूं नेक्स वीडियो में थेंक यू थेंक्स पर वाचिंग बच्चों को नूडल्स मैगी ये सब चीजे बहुत ही पसंद होती है साथी लंच बॉक्स में रख दो तो वो और अच्छे से खाते हैं लेकिन आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी नूडल्स तो हम इने बनाने वाले हैं आटे से तो इसके लिए मैंने लिया है यहाँ पर दो कप गेहूं का आटा साथ में इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक तेल बगरा एट नहीं करना है हमें इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे अगर आपके पास गुता हुआ आटा रखा हुआ है तब ही आप ये रेसिपी बना सकते हैं अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और एकदम सॉफ्ट सा आटा लगाएंगे जैसे कि हम रोटियों के लिए बनाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसका एक आटा लगा कर तयार करना है तो यह देखिए बढ़िया सॉफ्ट सा हमने आटा लगा दिया है थोड़ा सा इसमें हम ऑईल लगा देंगे और पांच मिनिट के लिए छोड़ देंगे इसको रेस्ट करने के लिए जिससे कि इससे नूडल्स बहुत ही अच्छे से बनते है तो यह देखिए बढ़िया से इबीच से आधा कर लिया है जिता हमारे साचे में आ जाए उसी साब से हम इसको डालेंगे तो आप जिससे मुरुक्कू या फिर नमकीन वगरा बनाते हैं उसी से हम इससे बनाने वाले हैं तो यहाँ पर मैंने मोटे वाला साचा ले लिया है जिससे नमकीन जो रतलामी से ब तो तेल हमने काफी अच्छे से लगा दिया है अब यह डो हम इसमें लगा देंगे और इसको हम कवर कर देंगे तो यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा फुल नहीं किया है क्योंकि बहुत ज़्यादा नूडल्स हम नहीं बना रहे क्योंकि यह तुरंत बना और तुरंत इसको सर्व करने वाला है आप इसको रख नहीं सकते हैं तो हमिने को जितनी बनानी- उतने आटे की ही हम बनाने वाले हैं याँपर यहाँ पर मैंने पाणी एक दम गरमा गरम कर लिया है pair indo कर ले और इसके बाद आप इस नूडल्स को डाल दें इस में और दस मिनिट के लिए आप इसको बॉयिल कर ले तो यह ह्या हमारा जो नूडल्स है बहुत अच्छे से कोख हो जाएगा कि के लिये लग्या अच्छे से कोख हो देंगे और अब इसे बहुत अच्छे से 10 मिनिट के लिए चाहिए आप कवर करके इसको कुक करें या फिर ऐसे ही यह देखिए 10 मिन हो चुके हैं काफी अच्छे तरह से पानी हमारा खौल रहा है नूडल्स बहुत अच्छे से फ्लो होने लगे हैं एकदम कुक हो गए हैं तो साथ ठंडे पानी से आप इसे वास कर लें जिसकी कुकिंग प्रॉसेस रुख जाए तो सारा पानी हमें इसका अलग कर देना है आप स्ट्रेणर में निकाले या च्छनी से चान ले यह देखिए बढ़िया से हमारे नूडल्स जो है वो बनकर तयार हो गए हैं और बिलकुल च्छेश का ज हमें दो तृटी मिर्ष का मैं च्छोटा कहीं हमने सिम् Lindsay लिया है तो सबजी हैं आप अपने हिसाम से डाल सकते हैं प्याज भी डाल सकते हैं फ Fleet сто Rebel झे है attacking डलना Nate Paran की बनी हुई है न तो इसमें खटा मीटा स्वाद होना ही चाहिए साथ में डाल देंगे थोड़े से मटर तो यह फ्रोजन वाले मटर है दो चमच के लगभग हमने लिए हैं सबजी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो आपको पसंद हो जो आपके बच्चों को पसंद हो वो सारी सबजी आप ले सकते हैं अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सर नमक स्वादन स्वार क्योंकि हमने आटे में भी डाली और हमने इसमें सॉस भी डालना है तो नमक आप उसी साब से डाले सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर देना है नमक डालने से टमाटा जल्दी से जो को mix कर देंगे, over sauce बिल्कुल भी नहीं डालना है, बस दो ही sauce का इस्तमाल हम कर रहे हैं यहाँ पर, अब यह जो हमारी boil की हुई noodles हैं, इन्हें हम डाल देंगे, और आप देख सकते कितनी खिली-खिली हमारी noodles बनी हैं, बिल्कुल भी sticky नहीं है, बिल्कुल भी कच्ची नही तो यह देखिए, बढ़िया से हमारी noodles जो है, वो तयार हो गई हैं, तो घर में रखे हुए आटे से आपने कितनी बहतरी noodles बना ली, हुई बच्चों की favorite, और अब हम इसको बच्चों के lunch box में pack कर देंगे, तो यह देखिए, बच्चों का favorite बहुत यमी सा हमारा lunch box हो चुका अगर आप लोगों को यह recipes पसंद आती हैं, तो जरूर लाइक किया करिए, और comment पर भी बताइए, कि आपने इसमें से कौन सी recipe ट्राइ करी, और आपको किस तरह की recipes देखनी हैं, यह भी आप मुझे comment box पर बता सकते हैं, अगर आज की recipe आपको पसंद आई हो, तो लाइक कीज और share भी कीजिएगा, मैं मिलती हूं next video में, thank you, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं एक ऐसा चटपटा tasty lunch box की recipe, जिसे बनाने के लिए नहीं चावल के आटे की इस्तमाल की ज़रूरत हैं, नहीं बेसन, नहीं सूजी, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, इससे बनाने वा पानी से बहुत पतला या बहुत गाढ़ा नहीं रखना है, मीडियम रखना है, यह देखिए, इस तरीके से हमने इसका एक स्मूथ सा बैटर बना लिया है, बिल्कुल lawns pre बैटर बनाना है हमको, इस तरीके से बैटर हमारा जो है वो रेडी हो चुका है, तो अब हम इसमें की चीज़े एड करेंगे आटे से बनने वाला नास्ता बहुत ही हेल्दी भी होता है और जटपट से बनकर तयार हो जाता है तो यह देखे एकदम मिक्षर हमारा तयार है अब यहाँ पर हमने लिया है दो कच्छे आलू इन्हें अच्छे तरह से पतले वाले ग्रेटर से ग्रे नमक, दो पिंच की लगबाग हल्दी पाउडर थोड़ा सा कलर देने के लिए बस और सारी चीज़ों को अच्छे समय मिक्स कर देना है अगर आप इसमें सूजी एड करना चाहते हैं या फिर चावल का आटा एड करना चाहते तो वो भी आप कर सकते हैं वो ऑप्सनल है मैंन ने बिल्कुल बेसिक और बिल्कुल सिंपल सी इंग्रिडेंट से बना कर तयार किया है तो मिक्स्चर हमारा एकदम रेडी है इसको दो मिनेट के लिए छोड़ देंगे इसी तरीके से दो से पांच में ड्रेस्ट करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मीठा अटाई का इस्तमाल नहीं किया इसलिए हम नीबू डाल रहे हैं तो नीबू डाल कर अच्छ से से अब हम मिक्स कर लेंगे तो यह देखिए एकदम स्मूथ सा हमारा जो बैटर हो तयार हो गया है आप चाहे तो थोड़ा सा काड़े साइड में भी इस बैटर को रख सकते हैं अब यहाँ पर मैंने यह अपए पैन ले लिया है तो हम आटे से बनने वाले अपए बनाने वाले हैं जो कि बहुत टेस्टी और बहुत ही सॉफ्ट बन कर तयार होते हैं इस तरीके से हमें इसमें सभी में ओईल लगा देना है आप चाहे तो इसमें राय जीरा का तड़का भी दे सकते हैं लेकिन बच्चे क्या होते हैं इस तरह की चीजे फिर खाते नहीं तो मैं यहाँ पर ने प्लेन ही रखने वाली हूं तो सभी में हमने ओईल लगा दिया है गैस का फ्लेम हमने बिल्कुल लो रखा हुआ है क्योंकि बहुत जल्दी से बन कर तयार हो जाते हैं सभी तरफ लगाने के बाद हमें सभी खांचों में भर देना है हमारे बैटर को बैटर को बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद सभी में हमें भर देना है अगर आप में इसमें चीज वगारा भी एड करनी हो तो बीच में कर सकते हैं लेकिन यह ऐसे ही बहुत टेस्टी बह कुछ समझ में नहीं आता क्या बनाएं तो इस तरह की रेसिपीस आप देख सकते हैं चुकि बहुत टेस्टी भी है और हेल्दी भी है आप चाहे तो इसमें बेसन भी आड़ कर सकते तो वैरियेशन आपकी उपर है आप आटे के साथ क्या मिक्स करना चाहते हैं नहीं करना चाह सारा प्रोसेस में हमको 5-6 मिनिट लगता है और बच्चों का बहुत ही टेस्टी सा लंच बॉक्स बनकर तयार हो जाता है तो दो मिनिट के लिए कवर कर देंगे दो मिनिट में ही आप देख सकते हैं कितने बढ़ियां से यह हो गए हैं अब इनको हम टर्न कर देंगे सभी को अच्छे से टर्न करना है क्योंकि यह आटेक है तो बहुत ज़्यदा सॉफ्ट है तो आप यह न सोचे कि एकदम सिक एसेद से दिख रहे हैं आटेक होने के कारएं यह बहुत सॉफ्ट बने हैं बनने के बाद यह और भी ज़दा टेस्ट लगते हैं तो यह देखिए अब इसको फिर से एक मिनिट के लिए कवर देते हैं एक मिनिट के बाद देखेंगे तो एक से डेड़ मिनिट की बाद हम देख रहे हैं कि ये दोनों तरप से बहुत अच्छ से हो गए हैं इन्हें निकाल देंगे बाहर या फिर सीधे लंच बॉक्स में रख दें बच्चों को आप सुबह के नास्ते में दे सकते हैं साम को जब छोटी मोटी भूक लगी होती है तब भी आप उनको इस तरह से बना कर दे सकते हैं तो अब हम लंच बॉक्स पैक करते हैं तो ये देखिए मैंने आपर इन्हें लंच बॉक्स में डाल दिया है आप चाहे तो sauce रख सकते हैं मियोनिस रख सकते हैं या फिर यह ऐसे ही बच्चों को बहुत पसंद आते हैं तो यह देखिए आज का बहुत ही healthy और tasty सा यह lunch box पन कर तयार है आप भी अपने बच्चों के lunch box में इसे जरू ट्राइ किजेगा उन्हें बहुत पसंद आने वाला है मैं मिलती हूँ next वीडियो में थेंक यू थेंक्स पर वाच्चिंग